नमस्कार दोस्तों, सऊदी अरब के द्वारा पिछले कुछ समय से कई सारे फॉरवर्ड लुकिंग जो रिफॉर्म्स होते हैं उसको अपनाने की कोशिश की तो गई है, लेकिन अभी भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेंगे। तो यहां पर अब रिसेंट खबर आई है कि उसके अंदर सऊदी अरब में बहुत बड़ी एक एक्टिविस्ट है, वुमेन एक्टिविस्ट हैं, जिनका नाम है loujain al hathloul. उनको छह साल के लिए, लगभग मैं आपको बताऊं तो फाइव इयर्स एट मंथ्स के लिए प्रिजन की सजा सुनाई गई है। तो यहां पर आप देख पाओगे news, Saudi activist who campaigned for women's right to drive is sentenced to nearly six years. तो यहां पर पूरा मामला है क्या, यहां पर सऊदी अरब के अंदर क्या-क्या प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं, ऐसा क्या किया गया है उनके द्वारा जिसकी वजह से छह साल की सजा सुनाई गई है, और उनके द्वारा कई सारे ऐसे रिफॉर्म्स लाए गए थे। इनफैक्ट मैं आपको बताऊंगा इस पूरे वीडियो के अंदर, तो काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर, और मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर क्या हुआ है। तो she is one of the most prominent women's right activist activist. आप यहां पर इनका नाम देख सकते हो, exactly I don't know how to pronounce, but loujain al hathloul, ये इस तरह से प्रोनाउंस किया जा रहा है, ऐसा बताया जाता है। तो इनको पांच साल आठ महीने के लिए, फाइव इयर्स एट मंथ्स के लिए स्पेशलाइज्ड क्रिमिनल कोर्ट, इसके बारे में भी मैं आपको आगे बताऊंगा, इस कोर्ट के द्वारा सजा सुनाई गई है और उनके ऊपर चार्जेस लगाए गए हैं रिगार्डिंग काउंटर टेररिज्म लॉ से रिलेटेड। ये बताया गया है कि उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज किया है और जो पॉलिटिकल सिस्टम है सऊदी अरब के अंदर उसको चेंज करने की कोशिश की गई है, जिसकी वजह से यहां पर उनको सजा सुनाई जाती है। अब यहां पर अगर आप देख पाओगे तो वो ऑलरेडी 2018 से डिटेन की हुई हैं, तो 2018 से वो ऑलरेडी लॉकअप में हैं। यहां पर फर्दर क्या किया है कोर्ट ने, 34 मंथ्स की जो सेंटेंस है उसको माफ कर दिया है, और क्योंकि 2018 से ऑलरेडी वो प्रिजन के अंदर हैं तो इसलिए वो रिहा हो जाएंगी अगले साल ही। तो ध्यान रखना है मार्च 2021 में ही वो उनका जो सेंटेंस है वो पूरा हो जाएगा। अब यहां पर हम देखते हैं कि ये स्पेशलाइज्ड क्रिमिनल कोर्ट है क्या चीज जिसकी वजह से उनको यहां पर सजा सुनाई गई है। तो ये जो कोर्ट है बेसिकली बताया जाता है कि 2008 में बनाया गया था। क्यों बनाया गया था? क्योंकि अलकायदा ने यहां पर एक टेररिस्ट अटैक किया था सऊदी अरब के अंदर 2003 में, तो उन्हीं से रिलेटेड जितने लोग हैं उनको सजा सुनाने के लिए, उनको ट्रायल पर रखने के लिए ये जो स्पेशलाइज्ड क्रिमिनल कोर्ट है ये बनाया गया था, क्रिएट किया गया था। लेकिन क्या हुआ, आगे चलकर धीरे-धीरे इस कोर्ट के द्वारा इसका एक्सपेंशन कर दिया गया। मतलब कि सऊदी अरब के अंदर जो भी पॉलिटिकल डिसेंट होता था, रिलीजियस माइनॉरिटीज थे, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट थे, उनको एक तरह से डिटेन किया जाने लगा यहां पर इस कोर्ट के द्वारा, और फिर यहीं पर ट्रायल किया जाता था। तो आप देख सकते हो कि जो स्पेशलाइज्ड क्रिमिनल कोर्ट है उसका एक्सपेंशन कर दिया जाता है। अब यहां पर हम देखते हैं दोस्तों कि ये जो loujain al hathloul हैं उनका बेसिकली यहाँ पर क्या काम रहा है सऊदी अरब के अंदर। तो सबसे पहला चीज आप याद रखना कि उनके द्वारा एक मूवमेंट चलाया गया था सऊदी अरब में regarding lifting the driving ban on women. मतलब कि सऊदी अरब के अंदर जो महिलाएं हैं वो ड्राइव नहीं कर सकती थी, गाड़ी नहीं चला सकती थी, तो उन्हीं के द्वारा ये जो पूरा मूवमेंट है वो स्टार्ट किया गया था। इसके अलावा यहां पर उन्होंने काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। वहां पर एक सिस्टम कहा जाता था जिसको कहते हैं विलाया, ठीक है। तो विलाया ये जो सिस्टम है इसके अंदर क्या होता था कि जो महिला है वो सऊदी अरब के बाहर नहीं जा सकती, वो अब्रॉड ट्रैवल नहीं कर सकती थी without taking permission from her male guardian. तो जो मेल गार्जियन है उनसे यहां पर परमिशन लेना होगा, तभी वो पासपोर्ट के लिए किसी भी चीज के लिए वो अप्लाई कर सकती थी, मतलब कि पुरुष के ऊपर निर्भर रहती थी। तो ये वाले सिस्टम को भी हटाने के लिए उनके द्वारा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया गया है। तो सबसे पहला अगर मैं ड्राइविंग की बात करूं तो 2014 में बेसिकली क्या हुआ, उन्होंने ड्राइविंग लाइसेंस ले लिया यूएई के अंदर। और अगर आपने मैप देखा होगा तो आपको पता होगा जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स हैं उनकी बाउंड्री टच करती है सऊदी अरब के साथ। एग्जैक्टली मैं आपको बताऊं तो जो अबू धाबी है, जो वन ऑफ द एमिराट्स हैं वहां पर, उनकी बाउंड्री बेसिकली सऊदी अरब के साथ टच करती है। तो यहां पर वो यूएई के अंदर जो ड्राइविंग लाइसेंस है उसको ऑब्टेन करती हैं और यूएई से ही यहां पर वो सऊदी अरब के अंदर एंटर कर जाती हैं, मतलब गाड़ी चलाते हुए, लेकिन वहां पर अलाउड नहीं था, तो उनको सबसे पहले 73 डेज के लिए यहां पर डिटेन किया जाता है। लेकिन जैसे जैसे क्रिटिसिज्म देखने को मिलता है पूरे विश्व भर में, फाइनली जाकर 2018 में जो सऊदी अरब की अथॉरिटीज हैं उन्होंने जो ड्राइविंग बैन है उसको लिफ्ट कर दिया। 2018 में क्या, ये ध्यान रखना है। और सऊदी अरब ही एक आखिरी देश बता था जहां पर वुमेन को ड्राइविंग अलाउड नहीं की गई थी, मतलब कि आज के डेट में सभी देशों में जो ड्राइविंग है वो अलाउ की जाती है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो 2015 में ये जो महिला है, एक्टिविस्ट हैं, वो इलेक्शन में भी खड़ी हुई थी। लेकिन अब आप सोचोगे इलेक्शन कहां होता है सऊदी अरब में, तो वो तो एक किंगडम है। तो सऊदी अरब में भी देखिएगा छोटे मोटे इलेक्शन, जो लोकल इलेक्शन म्युनिसिपैलिटी वाले जैसे हमारे देश में इस तरह के होते रहते हैं, तो वहां पर भी वो उन्होंने इलेक्शन लड़ा था। इनफैक्ट वो पहली महिला बनी थी जिन्होंने इलेक्शन लड़ा और साथ में वहां पर महिला को वोट भी नहीं देने दिया जाता, तो वो उस समय पहला पहली महिला बनी थी जिन्होंने वोट भी दिया था उस इलेक्शन के अंदर। और आगे चलकर क्या होता है 2018 में फाइनली, क्योंकि उनके द्वारा कई सारे ऐसे काम किए जा रहे थे, तो 2018 में सऊदी अरब की अथॉरिटीज के द्वारा यहां पर नेशनल सिक्योरिटी के ग्राउंड पर उनको डिटेन कर लिया जाता है और फाइनली अब सजा सुनाई गई है। तो यहां पर उनके ऊपर जो चार्जेस लगाए गए हैं आप देख सकते हो, वहां पर एक लॉ है, कानून है एंटी साइबर क्राइम, उसके अंदर आर्टिकल 6 है, उसमें यह बताया गया है कि जो अल हथलौल हैं, जो वुमेन एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने कुछ ऐसे मटेरियल को प्रोड्यूस किया है, ट्रांसमिट किया है, जिसकी वजह से पब्लिक ऑर्डर में प्रॉब्लम आई है, रिलीजियस वैल्यूज को कॉम्प्रोमाइज किया गया है, पब्लिक मोरल्स और जो लाइफ है उसका कॉम्प्रोमाइज किया गया है। इसकी वजह से यहां पर हम उनको अरेस्ट करते हैं। अब अगर आप देखोगे यहां पर सऊदी अरब की अथॉरिटीज के ऊपर बहुत सारे इल्जाम लगाए गए हैं। क्या लगाए गए हैं कि जब उनको अरेस्ट किया गया तो उनको ट्रायल पर रखना चाहिए था, लेकिन 10 महीने तक उनको ना किसी प्रकार का ट्रायल किया गया, ना कोई चार्ज लगाए गए। यहां पर इवन एमनेस्टी इंटरनेशनल के द्वारा कहा जाता है कि उनके ऊपर बहुत सारे प्रताड़ना की गई है, जैसे इलेक्ट्रिक शॉक दिया गया है, सेक्सुअली हरास किया गया है, जो रेप है, मर्डर है, इसको उसको लेकर थ्रेटन किया गया है। तो पिछले काफी समय से उनको थ्रेटन किया जा रहा है इन सारी चीजों को लेकर। और फाइनली जाकर जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो सेंटेंस है अब यहां पर सुना दी गई है छह साल के आसपास की। अब अगर हम सऊदी अरब में स्टेटस ऑफ फ्रीडम की बात करें, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की, तो कोई बहुत ज्यादा आपको देखने को मिलेगा नहीं। ऑल्दो यहां पर जैसा मैंने बताया पिछले कुछ समय से जैसे कि वुमेन ड्राइवर्स के ऊपर जो बैन था उसको लिफ्ट किया गया 2018 में, जो वलैया वाला सिस्टम था उसको हटाया गया, लेकिन यहां पर और भी कई सारे स्टेप्स लिए गए हैं सऊदी अरब के द्वारा, जिसकी वजह से जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है उसको यहां पर कर्टेल करने की कोशिश की गई है। जो भी डिसेंट होता है उस देश के अंदर उसको वहां पर या तो किसी व्यक्ति को मार दिया जाता है या डिटेन कर दिया जाता है। जैसे कि एक बहुत ही हाई प्रोफाइल केस है, I am sure आपने सुना होगा जमाल खशोगी के बारे में। तो इनकी मर्डर मृत्यु कर दी जाती है कहां पर, टर्की के अंदर जो सऊदी अरब का एम्बेसी है उसके अंदर वो एंटर करते हैं और वो वापस लौट कर नहीं आ पाते, तो वहां पर उनकी मृत्यु की जाती है। इसके अलावा एक और केस आया था आपका, जो सऊदी के अंदर स्कॉलर हैं सलमान अल अवद, उन्होंने 2017 में एक ट्विटर पोस्ट डाल दिया था और कहा था कि यहां पर रिफॉर्म्स लाने की आवश्यकता है सऊदी अरब में, उनको भी यहां पर डिटेन किया जाता है और अब वो डेथ पेनल्टी को फेस करते हैं, मतलब उनको डेथ पेनल्टी भी दी जा चुकी है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो यहां पर ब्रिटिश नॉन प्रॉफिट रिप्राइव के द्वारा एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है और यह बताया गया है कि जो वहां के क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान, उनके अंडर में पिछले पांच सालों में 800 से भी ज्यादा एग्जीक्यूशन किए गए हैं, मारे गए हैं लोग उनके अंडर में 800 से भी ज्यादा। एमनेस्टी इंटरनेशनल का कहना है कि 2019 में ही अकेले एक सौ चौरासी लोगों को मार दिया जाता है क्राउन प्रिंस के डायरेक्ट वॉच में। तो काफी बड़ी चिंता की बात है कि अभी भी सऊदी अरब में इस तरह का फ्रीडम, फ्रीडम तो छोड़िए, यहां पर हमें इस तरह की चीजें देखने को मिलती हैं। अगर मैं बात करूं ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स की, जो कि रिसेंटली मैंने इसके ऊपर एक डिटेल में वीडियो भी बनाया था, जो कि रूल ऑफ लॉ हो गया, सिक्योरिटी एंड सेफ्टी हो गया, मूवमेंट हो गया, रिलीजन हो गया, इन सब चीजों को लेकर यहां पर इंडेक्स जारी किया जाता है। आप देख सकते हो कि सऊदी अरब का बहुत नीचे स्थान आता है। एग्जैक्टली मैं आपको बताऊं तो यहां पर आप देखेंगे 151 नंबर पर है सऊदी अरब, ठीक है। इवन मैं ज्यादातर अरब देशों की अगर हम बात करें, चाहे इजिप्ट हो, लीबिया हो, अल्जीरिया हो, ज्यादातर आपको देखने को मिलेगा यहां पर जितने भी देश हैं उनका जो ह्यूमन फ्रीडम ऑफ इंडेक्स में रैंकिंग है वो बहुत नीचे है। थोड़े बहुत ही हैं देश, जैसे कि कतर हो गया या तो फिर इसराइल हो गया, यहीं पर थोड़े बहुत आपको इस तरह के फ्रीडम देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो भारत का भी स्थान कोई बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है, आप देख सकते हो कि 111 नंबर पर है भारत भी। तो यहां पर भारत को भी यहां पर थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है कि हम किस तरह से अपनी रैंकिंग इंप्रूव कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था यहां पर कि जो सऊदी एक्टिविस्ट को छह साल के आसपास की सजा सुनाई गई है, ये मामला है क्या, सऊदी अरब के अंदर किस तरह का फ्रीडम है इस समय, ये सारी चीजें आपको जानने को मिल गई होंगी। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं regarding world press freedom index के बारे में। तो दो स्टेटमेंट हैं, let me know इसका आंसर क्या होगा। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों ये होगा, इसका मैं इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज स्टोरीज के फॉर्म में डालता रहता हूं, यहां पर आप प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq app पर जा सकते हैं। I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.